दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल दा यूनिवर्सल में आज मैं आप लोगों को सेप्टी आप चिलर्स बताने जा रहा हूँ इससे पहले मेरे बहुत सारे वीडियो हैं जो कि मैं इस चैनल पर डाल चुका हूँ है अगर आपको इसमें किसी भी टॉपिक पर डाउट है तो आप कमेंड बॉक्स में लिखेंगे मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा ऐसे इससे पहले बहुत सारे वीडियो डाल चुका हूँ है वर्किंग का और टेस्टिंग का सारा चीज का तो आप मेरे चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को दबा करके देख सकत हैं सारा वीडियो आपको मिल जाएगा ठीक है तो पहले ब्रीफ देखते हैं और उसके बाद डीटेल में बताएंगे क्या है यह सारे चीज ठीक है सेप्टी अप चिलर कोईशन हमेशा इससे पूछा जाता है कि सेप्टी अप चिलर क्या है क्योंकि अगर आप HBC में जा रह इंटर्वी में बैठ रहे हो तो उसमें देख लेना ठीक है तो मेंली जो प्राइमरी जो सेप्टी होता है हाई प्रेसर लो प्रेसर लो ओइल प्रेसर वाटर फ्लो स्वीच और एंटि फ्रीज यह मैं आपको ऐसे बता दे रहा हूं अगर जिसको नहीं देखना है वीडियो मतलब कि ज्यादा लंबा नहीं देख सकते हैं तो इसके लिए यह है अगर आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो मैं उसके लिए मैं आगे बता रहा हूं क्या क्या है यह हाई प्रेसर लो प्रेसर किसकी रेस्पेक्ट में अगर आप सीखना चाहते हैं तो लास्ट तक दे में तो उसके रिकाइडिंग तीन-चार सेप्टी हैं फिर आगे मैं सेप्टी बताऊंगा बहुत सारे हैं लेकिन जो प्रैमेरली हैं वह मैं बताने जा रहा हूं ठीक है Compressor is an in-air conditioning and refrigeration plant have to be provided with protective devices and circuit to protect them from damage damage होने के लिए क्योंकि बहुत heavy parts होता है उसके बीना आप मतलब chiller को चला नहीं सकते हैं और बहुत costly भी आता है तो इस तो protection जरूरी है ठीक है तो the basic protective devices are high pressure cutout, low pressure cutout, oil low pressure cutout and oil separator या oil extractor अब यह क्या क्या होता है तो वह मैं बताने जा रहा हूं देखिये, a compressor in refrigeration or air conditioning plant has to be protected with some safety to protect it from operational fault अगर बीच में fault आता है, operational fault तो वो प्रोटेक्ट कर लेगा ठीक है three common safety's provided are high pressure trip, low pressure trip, the low oil pressure trip क्या होता है, high pressure cutout जो है हमारा discharge में लगा होता है अगर आप पकड़ लो, यह हमारा compressor है ठीक है और यह discharge आता है कि इसमें हमारा condenser में जाएगा, हाँ न, discharge line और यह हमारा suction line है जो evaporator से आता, अब इसको बहुत ही दिमाग में रखना क्या है तो high pressure trip क्या होता है कि यह यहाँ पे लगा होता है, इस side में discharge में, यहाँ पे आपको एक safety device लगा होता है इसमें क्या होता है, जैसे प्रेशर ज्यादा होता है यहाँ जो है, उसको set किया जाता है यहाँ पे nut volt की tap का होता है, जो की man वाली आप set कर सकते हो, ठीक है कि यहाँ प्रेशर रखना है यहाँ प्रेशर जाएगा, इस से होते होए तब यह लाइन में जाएगा अगर ज्यादा प्रेशर होगा, तो यह वोल्ट जो है, यहाँ पे वोल्ट टाइट रहता है इसमें बेलोज लगा होता है, ठीक है, रबर का उस type का लगा होता है जो कि एर डालता है, तो यह expand करता हो, उसकी हिसाब से तो उसमें set किया जाता है कि कितना प्रेशर तक आपको रखना है, ठीक है ताकि वो लाइन फदर डाइमेज ना हो, अगर ज्यादा होगा तो यह blast कर सकता है तो इसके लिए, suction में भी वही है, low pressure में अगर pressure low हो रहा, pressure low होने का कारण क्या है, कि आपका जो है, evaporator में temperature low है temperature low होगा, तो यह suction pressure भी यहाँ पे low होगा तो अगर ठंडा है हमारा पहले से evaporator में, तो हम ठंडा करने क्यों जाएंगा अगर ठंडा करने जाएंगे तो इसमें कम से कम इसमें तो refrigeration होना चाहिए, refrigerant होना चाहिए, तब तो यह compress करेगा अगर यहाँ पे refrigerant की कमी होगी और यह compressor चलता रहा, तो यहाँ पे air शक कर जाएगा air मतलब कि या तो यहाँ vacuum create हो सकता है, vacuum create होने के बाद भी atmospheric pressure ज्यादा बढ़ जाएगा low oil pressure रहता है, पर oil का pressure हमेशा रहता है, ठीक है, क्योंकि oil नहीं रहेगा तो bearing हो सकता है तो वही दिया हुआ है आप देखिए, high pressure can be caused in a refrigerant plant due to various causes like overcharge ज्यादा refrigerant हो गिया, या loss of cooling water, cooling water ज्यादा होगा तो गर्म हो जागा तो इसके कराण high ambient temperature बाहर का temperature ज्यादा होने के कारण भी हो सकता है और other incompressible जो की compress नहीं हो सकता वो gases उसमें इंटर कर गिया, ठीक है compress में क्या होता है कि आप किसी चीज़ को press करके उसके volume को कम कर सकते हैं अगर incompressible होगा, compress नहीं कर पाएगा तो उसका volume तो बढ़ता ही रहेगा घटेगा तो नहीं तो उसकारण में pressure हमारा बढ़ जाएगा तो वो सब जो है प्रोटेक्ट करने के लिए यह हमारा रहता है तो यह काउज बता रहा है क्यों क्यों होता है अच अब चैहा हमारा ना ब्च्राण लिएम दो क्रेंट था जानाए अच्छा, अब क्या है ? low pressure cut-out यह क्या है to protect the compressor against low pressure in the system and to avoid the ingress of air into the system मतलब कि air इसमें इंटर ना कर जाया ओ लाइन में रेफ्रिजरेंट के लाइन में इसके लिए यह low pressure cut-out रखा जाता है ठीक है और यह vacuum ना क्रिएट हो जाया इसके लिए भी है also when there is no return gas और return gas नहीं होगा तो भी हम लोग solenoid उसमें लगा रहते हैं मतलब कि आप evaporator में भी देखेंगे condenser में भी देखेंगे यह electrically मतलब कि excited होता है solenoid अगर आप solenoid खोल दोंगे तो वो हमारा आपका यह बंद हो जाएगा plant और oil separator क्यों दिया रहता है as oil is a missable मतलब कि oil mix हो जाता है या उसमें मिल जाता है किसमें रेफ्रीजरेंट में तो अगर रेफ्रीजरेंट में मिल जाएगा तो वो जाते जाते evaporator के लाइन में उसके लाइन की चार और मतलब कि obstruction पैदा कर देगा कावड पैदा कर देगा जिसके कारनल प्रेशर हमारा बढ़ सकता है या की effectiveness कम हो जाएगा oil अगर किसी लाइन में जाएगा पकड़ लो यह कोई लाइन है इसके अंदर से लाइन के अंदर से लग जाएगा तो यह थंडा होने के थंडा नहीं हो पाएगा न क्योंकि बाहर में थंडा मतलब कि हमारा cooling water जो है इसको यहां से transmit नहीं हो पाएगा क्योंकि बीच में obstruction आगी है इस कारण से तो उसको हटाने के लिए oil separator लगा होता है और क्या था water flow switch क्या होता है यह discharge line पे लगा होता कंडेंसर के ताकि आपको पता चल सके कि हाँ यहां से water जो है cooling tower में जा रहा या नहीं जा रहा अगर नहीं जाएगा तो इसका मतलब कहीं नहीं fault है और यह गर्म होकर कि हमारा यह damage कर सकता है system को तो इसलिए water flow switch लगाते है और antifreeze क्या होता है कि thermostat को इतना कम न कर दे ताकि वहां पर आकर के evaporator में जम जाए refrigerant जम जाएगा तो फिर मुझे line पूरा clear करना पड़ेगा इसके लिए antifreeze लगा के रखते हैं समझ माई बात तो दोस्तों आप लोगों कैसा लगा यह वीडियो अगर आपको कोई भी doubt हो HBC से तो आप comment box में लिख सकते हैं और मेरे channel को आप subscribe करें like करें और share करें और bell notification को जरूर दबाए thank you very much